Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि महिला और पुरुष के किन दो जगहों पर तिल होने से उन्हें अपने जीवन में अथाह संपत्ति की प्राप्ति होती है। एक उच्च स्तर पर पहुंचकर वह बहुत बड़ा नाम भी कमाते हैं और जीवन में एक ऐसा मुकाम हासिल करते हैं जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की हुई हो। भले ही उनका जन्म कितने ही गरीब घर में क्यों न हुआ हो, उनका पालन पोषण परवरिश कितनी ही गरीबी में क्यों न हुई हो, कितनी ही विपरीत परिस्थितियों में कष्ट झेलते हुए उन्होंने अपना जीवन यापन किया हो, लेकिन एक उच्च स्तर पर अथाह संपत्ति का मालिक बनने के साथ साथ एक बड़ा नाम कमाने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता है। ऐसा अंग स्फुरण शास्त्र में लिखा हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं पुरुषों की। पुरुषों के दाहिने कान के नीचे और नाक की सीत के ऊपर पे इस पॉइंट पे यदि तिल है और दाहिने हाथ के सेंटर पे मध्य में जीवन रेखा और भाग्य रेखा के बीच में यदि तिल है तो उन्हें अपने जीवन पे उच्च स्तर पर पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता है और बहुत संपत्ति यानी अथाह संपत्ति के मालिक बनने से कोई नहीं रोक सकता है। बात करते हैं महिलाओं की। महिलाओं के इसके विपरीत यानी कि बाएं कान के नीचे और नाक की सीत के ऊपर इस पॉइंट पे यदि तिल है और बाएं हाथ में उसी स्थान पे जीवन रेखा और भाग्य रेखा के मध्य में यदि तिल है तो ऐसी महिलाओं को भी अपने जीवन में अथाह संपत्ति की प्राप्ति होती है। एक ऊंचे स्तर पर पहुंचकर वह बहुत बड़ा नाम कमाती है, ऐसा अंग स्फुरण शास्त्र में स्पष्ट लिखा हुआ है। और कहा गया है कि यदि दोनों जगहों पे तिल हो जाए तो सोने पे सुहागा और एक जगह में तो फल यही है। तो यह थी आज की जानकारी। यदि जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप इसे आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और ऐसी ही जानकारी हमारे चैनल द्वारा प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब के साथ घंटी नुमा बेल आइकन आप दबा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण।